जी आ मुच्छों पिछले क्लास में फॉर्मेशन ओफ इंडो स्पर्म देखाता है आज ही क्लास में डवलप्मेंट ओफ डाइकोट इंब्रायो देखेंगे डवलप्मेंट डाइकोट इंब्रायो डाइकोट इंब्रायो का डवलप्मेंट किस तरह से होता है अलगलग सेप में इंब्रायो कनवर्ट होता है सबसे पहले ग्लोबलर फॉर्म्स आता है ग्लोबलर इंब्रायो बोलते हैं उसके बाद जो यहां पे कनवर्जन होती है हड्ट सेप इंब्र cen होता है बाद में होर्सू सेब इंब्र enabled होता है तो डॉपींट कोटी में हम लोग स्टर्ट करेंगे जाइगोड से जाइगोड में किस तरह से माइटोक डिविजन होती है क्थ दो से सेल का फॉर्मिशन होता है एक टर्मिनल और एक बसल सेल्स यह जो टर्मिनल सेल्स होते हैं चलाजा के तरफ होते हैं चलाजल इंड के तरफ और जो बसल सेल्स का फॉर्मिशन होता है माइक्रो पाइलर इंड के तरफ होता है, जब हम अने ट्रोपस अव्यूल्स को देखेंगे, तो यह जो नीचे के तरफ माइक्रो पाइलर इंड के तरफ जो सेल्स होंगे, इसको हम लोग बोलेंगे Pressel System और जो उपर की तरफ होंगे वह टरमिनल सेंटेंगे से Crispimbrayo का formation और यह हमारा जाइगोट क्या किरेगा फरतर डिविजळ खरके अलग अर अरफ स्ट्र बनाएंगे यह जाइगोट में ही डिविजन होगा जाइगोट हमारा किस तरह का स्ट्रक्चर है Detroit structure यह इस्ट्रक्चर है दिप्लयड सट्रक्चर है कि तो आज के क्लाप में हम लोग Supreme Pent 좋 with विव्र herd को डेखें जहां प too कि यहां पर जैसे हम लोग देखेर यह सेल्स है को जैडो जो होता है इस Sicher मेरा क्लाइट फॉर्म में है यह माइट्वूट ड dairy वीज़न करेगा कैसा डिविज़न मैटोसिस करेगा मैटोसीस या फिर माइट्वूटिक डि की हैं और इस तरह से दो सेल का फोर्मिशन करेगा माइटोटिक डिविजन होगी एक से दो सेल बनेंगे उपर चलाजा फोर्म सूंगे चलाजा साइड में और नीचे की तरफ माइक्रो पाइलर इंड होंगे अभी हम लोग और इस्ट्रक्चर देखा तो यहां पी जो दो सेल्स बनेंगे एक उपर की तरफ होगा जिसको हम लोग बोलेंगे टर्मीनल सेल्स क्या बोलेंगे टर्मीनल सेल्स और इस तरह से नीचे की तरफ बेस फॉर्म में होंगे बेसल सेल्स बाद में टर्मीनल सेल्स प्रो इंब्रायो का फॉर्मिशन करेगा य और यह जो बेसल सेल से यह टांसबरस डिविजन करेंगे ओर सेस्पेंसर सेल का फॉर्मिशन करेंगा बेसल सेस अन्डरो come undergos अन्डर वोज अंड्र डिविजन कैसा होगा अंड्र मेनी चार्वर डिविजन यह सब्सक्ति हो आई सस्पेंसर सेल का फॉर्मिशन करेगा इस तरह से सस्पेंसर सेल का फॉर्मिशन होगा अब टर्मिनल सेल्स है उपर वाला सेल्स चुछलाजल इन की तरफ है और यह माइक्रोपाइलर इन की तरफ है तो इनका काम होगा सस्पेंसर फॉर्म करना और टर्मिनल जो सेल्स होंगे व यहां पर structure इस तरह से यह जो दो सेल बना है अब यह फिर से convert होगा terminal cells pro embryo का formation करेगा इस तरह से pro embryo में जो formation होगा किस तरह से होंगे यह pro embryonal cells होगा pro embryo तो pro embryo इस तरह से division करेगा division करके number of cells को increase कराएगा यह जो हमारा structure होगा चार है न तो quadrant प्रोइम्ब्रायोनल क्वाणने का formation होगा यह तो प्रोइम्ब्रायों हैług यह quadrant x4 टो यह जो इस ट्रक्टर रोगा मारा प्रोइम्ब्रायोनल क्वाध यह घर से और यह जो बेसल सेल्स है यह जो सेस्पेंसर सेल्स का फॉर्मेशन करेगा किस तरह से यह सेस्पेंसर सेल्स का फॉर्मेशन होगा इस तरह से यहां पर यह नीचे वाला सेल्स पार बार डिवीजन करेगा कि और कि लॉंग कि सेस्पेंसर सेल्स का फॉर्मेशन करेगा इस तरह से सस्पेंसर सेल का यहां पर formation होगा है न यह सस्पेंसर सेल हूंगे और जो सस्पेंसर सेल का last वाला छेल्स होगा इसको हम लोग जो है historical sales बोलेंगे यह historical sales का formation करेगा और यह जो बीच वाला सेल्स है यह सस्पेंसर यह सस्पेंसर सेल का फॉर्मिशन करेगा इस तरह से और उपर में प्रो इंब्राइनल क्वार्डेंट का प्रो इंब्रायो उसमें से चार सेल यह सस्पेंसर सेल क्या करता है इसको क्या करता है इसके तरफ इंडो इस्पॉम के तरफ पुश करता है यह चलाजा के तरफ यह मैक्रो पैलेरीन के तरफ है तो यह सस्पेंसर सेल उसको पुश करता है इंब्रायो को पुश करता है तरफ अब यहां पर जो प्रो इंब्रायोनल इस्ट्रक्चर देख रहे हैं यहां पर और एक चेंजेज होंगे है ना क्या चेंजेज होंगे यह जो प्रो इंब्रायोनल वाला पार्ट है यह फिरसे पेरीक्लाइनल डिविजन करेग प्रो इंब्रायोनल ऑंक्तेन का फॉर्मिशन करेगा चार से आठ बन जाएंगे लेकिन यहां पर जो डिविजन होगा किस तरह से होगा देखते हैं नहीं परिकलेनल डिविजन बाद में होगा इसके यह जब चार से आठ बन जाएंगे तो यहां पर इस तरह से होंगे यह तो चार से पहले ही थे अब यह डबल हो जाएंगे एक द आटेन्ट आपके इसमें कणवट होगा ओकेंट में कंवट हो गया इस तरह से और यह जो अस्पेंसर सेल का सबसे ऊपर वाला स्ट्क्चर जो प्राइब ग्रेस का आप वह थोड़ा structure में large size का होता है hypothesis hypothesis का formation कर लेता है इस तरह से hypothesis का formation कर लेता हो और बाकी वाला suspensor cell इस तरह से रहता ही है और इस तरह से हास्टोरियल सेल्स यह रते हिना तो यह तो हमारा हो गया हास्टोरियल सेल्स यह हो गया हमारा यहां से यह तक स्टरसर सेल्स और ये जो इसक्रीश ensure नीचे रहे हैं इसको Kommis बोलते है इसको बोलते हैं हाइपोफाइस सेल्स इस तरह से ना है इस तरह से यह यहां पर प्रोइम्प्राइरल यह 448 में कनबड हो गया अब 8 में जो डिवीजन होगी इस तरह से इस तरह से यह जो आउटर सेल्स होंगे देखते हैं जो इसकी डर्म डर्मिस का फॉर्मिशन करेगा क्वाइब इस तरह से यह जो हमारा ओक्टेन फॉर्म है यह अब डबल हो जाएंगे इस तरह से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार अबारत तेरे चोदर पंदर सोला तो इस तरह से पेरी क्लिनल डिविजन होगा अब यहां पर शेक्शन बनेगा यह जो आउटर सेल्स है यह एक्चुली क्या बना देगा डर्मेटोजेन बना देगा आउटर सेल्स क्या बना देगा डर्मेटोजेन जिसको एपी डर्मिस बोलते हैं यहां पर जो आउटर सेल्स होंगे क्या बना देंगे इपी डरमिस पारी सेल्स को क्या बोलते हैं जो पर इम्डायों है न Baltimore यहींघन हो गया पेधिडिनल डिविजन एसा डिविजन होगा पेडिकलेनल डिविजन यहीं पर हम लोग लेखग देते हैं डिविजन कैसा होता है पेरिक्लाइनल डिवीजन से यह पर मैंने लिख दिया डिवीजन काई साइब पेरिक्लाइनल और यह जो आउटर सेल्स होंगे यह आउटर सेल्स डर्मेटोजेन that means epidermis का formation करेगा यह किसका formation करेगा dermatogen और बाद में यही जाके epidermis dermatogen epidermis का formation करेगा इस तरह से epidermis का यहाँ पर formation करेगा तो यह outer वाला cells अब यहाँ पर ध्यान देंगे यह जो structure हम लोग देख रहे हैं इसके बाद यहाँ पर किस तरह से cells structure में changes लाएंगे तो यह जो हमारा periclinal division हुआ pro-embrinal octane में structure हमारा यह बना इस तरह से यह हमारे जो नीचे के cells हैं hypofysis cells यह hypofysis cells में division होगी और इस तरह से mitotic division करके 8 cell का formation करेगा 4 उपर 4 नीचे किस तरह से यह जो hypofysis cells हैं एक दो तीन चार और इस तरह से division होगी तो 8 हो जाएंगे 4 उपर और 4 नीचे इसके नीचे यह हमारा hypofysis cells division करके 8 cell का formation करता है और फिर इसके नीचे इस तरह से यहां पर जो suspensor cell है वो सेल होंगे ही मैं चोटे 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 साइस दिखा देता हूं यह यह suspensor cells होंगे और इसके नीचे इस तरह से हमारा कौन सा सेल से होस्टोरियल सेल से यह होस्टोरियल सेल्स को मैं दोरह से बढ़ा करके दिखाता हूं यह structure हमारा होगा यह हमारा क्या है यह hypofysis से सेल्स होंगे यह हमारा सस्पेंसर सेल से है और यहां पर यह चार नीचे के सेल से और चार उपर के से हैं तो यह जो फोर अपर सेल्स यह जो फोर लोवर सेल्स है यह हमारा फोर्मेशन करेगा कि क्या-क्या फॉर्म करेंगे रूट केप और रूट टिप का यहां पर फोर्मेशन होगा रूट केप और रूट टिप यहां पर बनेंगे यह लोवर फोर सेल्स है लोवर फोर सेल्स हमारा रूट के और root tip का formation करेगा और यह जो upper four cells है जो हाइपोफाइसे cells इस तरह से division करके बनाए हैं वो हमारा किसका formation करेगा root cortex का formation करेगा यह हमारा क्या करेगा root cortex का यह root cortex का formation करेगा four upper cells इस तरह से यह हमारा root cortex का formation करेगा अब यह जो हमारा structure है जिसको embryo pro embryonal structure बोलते हैं उनमें से यहां पर देखो यह अपर cells है हाफ सरकल नीचे हाफ सरकल के cells है तो दोनों का अलग-अलग functions होगा यह 8 cell हाइपोफाइसे में चार से उपर वाला root cortex और चार से नीचे वाला root tip, root cape का formation करता है यहां पर उसी तरह upper lower cells और upper cells अलग-अलग forms करेंगे यह जो अपर वाला पार्ट है यहां से यहां तक हाफ पॉर्सन के जो cells है वह प्लूमूल और कोटाइलीडन्स का formation करेंगा यह प्लूमूल प्लस कोटाइलीडन्स इस तरह से फॉर्मिशन करेंगा और जो यह लोग-फॉर cells है यह जो यहां से यहां तक के cells हैं यहां तक के यह cells प्रो इंब्राइनल पार्ट के यह हमारा क्या-क्या formation करेंगा इसमें से हाइपो कोटाइल और हरूट सोरी यह प्लूमूल कोटाइलीडन्स हो गया उपर में नीचे में जो होगा वह हाइपो कोटाइल का फॉर्मिशन करेंगा इसका हाइपो कोटाइल का फॉर्मिशन करेंगा यह हमारा हाइपो कोटाइल का फॉर्मिशन करेंगा इस तरह से प्रो इंब्राइनल प्लूमूल कोटाइलीडन हाइपो कोटाइल रूट कोटेक्स रूट केप रूट टिप इस तरह से हमारा का formation होगा ओके तो नंबर ओफ हैप आपसे जो सेल्स है इस तरह से रौट रूट कोटेक्स और रूट के प्रूट टिप का इस तरह से स्ट्रक्चर हम लोग देख तेद हैं यह s-achim से सर्चरह रहे हैं जिर सब्सक्राइब क्टोर सा इम्प्राइयो यह ग्लोब्लर इंब्लाइओ यह ग्लोब्लर इंब्लाइओ स तिरह से आगे की सिफ्ट करेगा नेंत जो इस्ट्रक्चरत से मारा बनेगा हर्ट सेप है ना इंब्रायों का फोर्मेशन होगा तो यह सारा इस ट्रक्ट्चर हॉप प्लूमुल कोटाइलीडन है को रूट कोटेक्स रूट केपटीप यह सब है न इस तरह से स्ट्रक्चर में चेंजेश होंगे यह हाफ पोर्शन हमारा चेंजेश होगा है ना कोटाइलीडन हाइपो कोटाइल और फिर रूट कोटेक्स अलग-अलग फॉर्म्स होंगे तो जो सस्पेंसर सेल्स है यह तो डीजनेट हो जाएंगे हस्प्रोडियल सेल्स है यह भी डीजनेट हो जाएंगे लगाएं अफ्टर डॉबलोब्मेंट ओफ इंब्रायो यह सब डीजनेट कर जाएंगे यह जो हमारा रूट कैप और रूट्टिप structure है यह किस तरह से नज़र आएंगे यह इस तरह से हाफ और्ट पॉर्शन नज़र आएंगे यह वाला हाफ-पॉर्स जो है इस तरह से हमारा किस किस का formation करेगा root cap और root tip का formation करेगा यह वाला person root cap और root tip का formation करेगा यह वाला person है ना इसके जो यह जो cells है four cells जो root cap root tip का formation किया इसके नीचे वाला designate कर जागा अब इसके four cells उपर इसके उपर के four cells जो root कोटेक्स का फोर्मेशन करता है वह इस तरह से यहां पर स्ट्रक्चर होगा यह मैं रेट कलर से दिखाता हूं रूट केप का इस तरह से फोर्मेशन करेगा रूट कोटेक्स इस तरह से रूट के रूट तिप यह वाला स्ट्रोक्टर उसके उपर चार से जुब ज़ whispering करेगा और यह वाला स्ट्रीक्टर जो है नहीं के, इंबराइऑनल पार्ट फो 베ू лежए का फोर्मेशन करेगा इसके उपर के जो स्ट्रक्टर है से हाइपोकोटाईल हो इसके जू उपर के हावं सर्कल है फुलमूल और कोट यलीक्ट का फोर्मेशन करेंगा तो यह किस तरह के निये इस तरह से हड़ सीव बनेंगे यहां पर इस तरह सेंपम मुल होगा। और यह वोला o do San j tu ayr होगा यह हमारा क्या होगा कोटाइली और यह वोला इस्ट्रेक्शर से कोटाइली और हो गया है तो हमारा यह फुली यह जो assureer हैं इंब्डायो का अब किस में कनबोट हो गिया हैं हट में कनबट हो पहला इस्ट्रक्चर ग्लोबलर दूसरा हर्ट से है ना इसके बाद यहां पे चैंसेज होती है इस तरह से यहां पर जो इंटर आएगा इस तरह से अ कि यह स्रोन प्ति धंच को टालखे जाता है यह बेंड हो जाता है यह जो कोटाइलीडंस पुलूमूल है यह पुलूमूल यहां पे तो है ही यह पुलूमूल तो इस्ट्रक्शर यहां पे नजर आएगा ही यह पुलूमूल यह जो है बैंड हो जाता है कोटाइलीडंस जो होता है यह बैंड हो जाता है पुलूमूल अप स्ट्रक्चर है जो हाइपो कोटाइल का फॉर्मेशन करता है यह क्यों सा इस्ट्रक्चर फॉर्म करेगा रूट कोटेक्स है ना हरूट कोटेक्स the root cortex और नीचे वाले यह दो इस्ट्रक्चर को बनाएंगे हैं रोट केप वो रूट केप और रूट कीप का फोर्मेशन करेगा इस तरह से यह जो स्ट्रक्चर हमारा होगा यह कौन सा स्ट्रक्चर होगा यह हमारा इस्ट्रक्चर होंगे है ना होर्सू सेब्ड इंब्रायो कैसा होगा है होर्सू सेब्ड इंब्रायो इस तरह से होगे फाइनल इस्ट्रक्चर तो पहला इस्ट्रक्चर ग्लोब लोल इंब्रायो हर्सेब्ड इंब्रायो एंड देन होर्सू सेब्ड इंब्रायो का इस तरह से फॉर्मेशन होगा यह फाइ देखेंगे तो थोड़ा इस तरह से देखेंगे इस तरह से इस तरह से यह इम्प्रायोनल एक्सिस है यह कोटाइलिदंस है यह इसको हम लोग क्या बोलते हैं आएंडे इंब्रेसे और यह यह जो दोनों तरफ दिख रहा है ना यह कोट्य लिटनस है डाइकोट है दो कोट्य essayει यहकोन आई दू एक यहकोर दम सहुए यह इसको बोला जाता है को टाइली डरी नोड कोई इसको को टाइली डरी नोड बोलते हैं इस तरह से यह स्ट्रक्चर होती है तो यहां पे किस तरह से नज़र आएगा यह जो थीप वहला क्वाइंट है कि ये बनव और ये रेडिकल इस तरह से ओंगे। कि पुलूमुल वाला पार्ट होगा। है इस तरह से पुलूमुल और रेडिकल जो kami रूट का फॉनमेशन करेगा सूट का फॉनमेशन करेगा। अब ये स्ट्र exclusion होती है यह द कोटाइलरी नोड होता है इन बिट्विन पुलूमूल और कोटाइलरी नोड होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं इपी कोटाइल बोलते हैं और यह नोड और रेडिकल के बीच में यहां पर भी एक स्ट्रक्चर होती है इस स्ट्रक्चर को बोला जाता है हाइपो कोटाइल यह जो स्टेपवाइज इस तरह से स्टेपवाइज नहीं कहा है आपको ख़ने की ज़रुरत है अदर्वाइस समझ में नहीं आएगी प्रो कहले कि यहां बहुंद ऑल्ली वार से थिटिन का कौम करता है यहीं अलग है तो यह जो ऑला पार्ट है सोटाइब्लक्ट्ट मेंस सोटाइब साथ या इंपर की तरफ द Yoshkeld यह सबस्केंसर ना यहाँ पर टीशू की कि लिजना फीर टे점 सोटी है उनकी तरफ भीस जिस तरह से यह आगे की तरफ पुस होगा इसको यूज करेगा फिर आगे की तरफ यूज होगा है ना जिस वज़ा से यहां पर जो सिट का फॉर्मिशन होगा दो तरह के होंगे अगर होगा तो क्या बोलते हैं उसको हम लोग बोलते हैं और इस तरह से हम लोग आज के अगे तरह बहुत अधर वाइस नहीं ओके थैंक यूज